भोपाल बैरागढ़ क्षेत्र में कर्मश्री के तत्वाधान में आयोजित आचार्य श्री मृदुल कृष्ण जी महाराज के श्रीमुख से श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन कलश यात्रा से प्रारंभ किया गया। कलश यात्रा में हजारों की संख्या में महिलाओं ने भाग लिया। हुजूर विधायक रामेश्वर शर्मा ने कलश यात्रा के पूर्व विधिवत पूजन अर्चना की। महिलाएँ लाल और पीले परिधानों में सिर पर कलश रख भक्तिभाव से दो किलोमीटर की यात्रा कर कथा स्थल के लिए रवाना हुई। श्रद्धालुओं ने कलश यात्रा का फूल बरसाकर स्वागत किया। कलश यात्रा में दस हजार से अधिक महिलाएँ शामिल हुईं। विधायक रामेश्वर शर्मा सपत्नी कलश यात्रा के साथ श्रीमद् भागवत सिर पर रखकर चले। संत हिरदाराम जी की कुटिया के सामने विशाल मैदान में जैसे ही कलश यात्रा का प्रवेश हुआ, पूरा पंडाल राधे कृष्ण के जयकारों से गूंज उठा। महाराज मृदुल कृष्ण शास्त्री और विधायक रामेश्वर शर्मा कथा के पूर्व संत शिरोमणि हिरदाराम जी साहिब के समाधि स्थल पर माथा टेक आशीर्वाद ग्रहण किया। इसके बाद आचार्य मृदुल शास्त्री जी व्यास गद्दी पर विराजे और उन्होंने विधिवत श्रीमद् भागवत पुराण की पूजा अर्चना करवाई। महाराज मृदुल कृष्ण शास्त्री जी ने श्रीमद् भागवत कथा के पहले दिन भागवत कथा का महत्व बताया। उन्होंने कहा कि भागवत सुनने से हृदय की शांति के साथ आत्मा भी आनंद से भर जाती है। मजा क्षणिक होता है, लेकिन आनंद ना खत्म होने वाला उत्साह है। एक तरफ संत श्री हिरदाराम जी साहिब का समाधि स्थल है तो दूसरी ओर भागवत कथा का पाठ किया जा रहा है। आचार्य श्री ने कहा कि संत जी यहाँ के कण कण में विद्यमान हैं। जब मैं उनके समाधि स्थल पर उन्हें प्रणाम करने गया तो ऐसा प्रतीत हुआ जैसे उनका प्रत्यक्ष दर्शन कर रहा हूँ। मुझे ऐसा इसलिए लगा क्योंकि संत कभी मरते नहीं, बल्कि वह सदैव चेतना में रूप में हमारे बीच रहते हैं।
यहाँ से लगाइए प्रभु। कहिए, दोनों हाथ उठा और सबसे बड़ा उनके लिए दान श्रीमद् भागवत का होगा। इन गानों के द्वारा यदि हम श्रीमद् भागवत की कथा श्रवण करेंगे, निश्चित ही मेरा विश्वास है कि पितृगण, परिवारजन और सबको उनका आशीर्वाद ब्लेसिंग प्राप्त होगा।